हे गाइस, कैसे हैं आप सब? देखिए आज हम डिस्कस करेंगे 19 और 20 अक्टूबर का the Hindu newspaper, Indian Express और प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो का इंपॉर्टेंट current affairs. तो लीजिए गाइस स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले बात करें स्टैगफ्लेशन के बारे में, तो देखिए high inflation with high unemployment and stagnant demand in a country's economy, that is stagflation. दूसरी बात देखिए गाइस, किसी दिन कम न्यूज रहेंगी और टाइम रहेगा तो हम inflation, disinflation, core inflation, hyper inflation सब बात करेंगे। क्या कुछ फैक्टर होते हैं, डरने वाली बात नहीं है, चिंता की कोई बात नहीं, अच्छे से कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट बात करें फिस्कल स्टिमुलस के बारे में, तो देखिए क्या होता है इसमें, क्या किया जाता है कि increase government spending on infrastructure and public work programme as well as reduction of tax rate, ठीक है। अब हम बात करते हैं, देखिए फिस्कल स्टिमुलस में क्या होता है। देखिए जब देखिए जनरली इन चीज़ों को, ये जो है ना रिडक्शन ऑफ टैक्स रेट है, इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर सरकार ज़्यादा खर्च करती है, कब होता है ऐसा? देखिए हमारा जो इकोनॉमी है हमारी वो स्लो डाउन में है, रिसेशन में है, तो इकोनॉमी को रिवाइव करने के लिए क्या करेंगे भैया, लोगों के हाथ में पैसा दोगे तभी तो वो खर्च करेंगे और इकोनॉमी रिवाइव होगी। तो उसके लिए आप क्या करोगे, उसके लिए ऐसी जो पॉलिसी लेके आएंगे जिसमें रिडक्शन करेंगे टैक्स रेट में। देखिए टैक्स अगर कम करेंगे, टैक्स रेट जो कम करेंगे तो लोगों के पास पैसा रहेगा ज़्यादा, ठीक है, तो फिर उसको खर्च करेंगे, डिमांड उनकी बढ़ेगी, इन्वेस्टमेंट वो लोग करेंगे और इकोनॉमी बिल्कुल बूस्ट करने लगेगी, ठीक है। तो ऐसी पॉलिसी को हम काउंटर साइक्लिकल फिस्कल पॉलिसी भी कहा जाता है, ठीक है। अगर आप चाहें कि हम बेसिक इकोनॉमी को भी डिस्कस करें अच्छे से, बिल्कुल साधारण सी भाषा टर्म्स में, लेमन लैंग्वेज में, तो बिल्कुल कमेंट और या मेल कर सकते हैं। दूसरा बात करें गाइज नेक्स्ट, तो देखिए बरक वैली आसाम में पड़ती है, बिल्कुल मैप में देख लेना। उसके बाद में देखिए एलियम नेजियनम, ये प्याज की एक स्पीसीज है ऑनियन की, ठीक है, तो ये न्यूज़ में थी इंडियन एक्सप्रेस में। नेक्स्ट बात करें टिग्रे इथोपिया का रीजन है, काफ़ी अनरेस्ट है यहाँ पे भी, तो न्यूज़ में एक बार मतलब आप मैप में देख लेना, काफ़ी चर्चा में है। Geo spatial energy map of India NITI Aayog launch करता है इसको इसरो के कोलाबोरेशन के साथ। उसके बाद में देखिए largest rice exporter in the world प्यारा भारत है हमारा। उसके बाद में देखिए डाई अमोनियम फास्फेट, देखिए गाइस वैसे हम कभी कुछ नहीं छोड़ते, फिर भी अगर आपको लगता है कोई न्यूज छूट गई है तो बिल्कुल मोस्ट वेलकम, कमेंट या मेल कर सकते हैं, ठीक है। डाई अमोनियम फास्फेट को हमने गाइज 24 मई को भी डिस्कस किया था जब इसकी सब्सिडी को बढ़ाया गया था, ठीक है। डाई अमोनियम फास्फेट के बारे में बात करें, second most commonly use fertiliser है भारत में यूरिया के बाद में। यूरिया की बात करें, यूरिया में नाइट्रोजन, इसको नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर भी कहते हैं क्योंकि इसमें छियालीस परसेंट नाइट्रोजन होती है। डाई अमोनियम फास्फेट डीएपी जो होता है ना, आजकल उसकी शॉर्टेज चली हुई है, इसी वजह से न्यूज में। तो देखिए छियालीस परसेंट इसमें फास्फोरस होता है, अठारह परसेंट नाइट्रोजन होती है, याद रखना। नेक्स्ट बात करें गाइस, तो देखिए क्वाड्रिलेटरल इकोनॉमिक फॉर्म की आजकल बातें चल, कौन से देश इसमें शामिल होने की बात है, तो देखिए इंडिया, इजराइल, यूनाइटेड अरब अमीरात और यूएसए। नेक्स्ट बात करें ब्लू फ्लैग, ये इजरायली एयरफोर्स एक्सरसाइज है।
नेक्स्ट बात करें गाइस तो देखिए वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक। अब देखिए वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक के बारे में बात करें तो देखिए बिल्कुल इसे आईएमएफ जो है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड उसके द्वारा किया जाता है। अब अगर आप चाहें कि हम जैसे आईएमएफ के बारे में बात करें तो आईएमएफ के बारे में बेसिक चीज़ें भी डिस्कस करें, है ना, तो बिल्कुल आप कमेंट या मेल कर सकते हैं। जैसे आईएमएफ क्या है, जैसे वर्ल्ड बैंक क्या है, ये वर्ल्ड का एक ऐसा बैंक जो भैया दूसरे देशों को लोन देता है, उनकी हेल्प करता है। डब्ल्यूटीओ क्या है, जो इंटरनेशनल ट्रेड को मॉनिटर करता है। ऐसे ही अगर हम आईएमएफ की बात करें ना तो ये इसका प्राइम फंक्शन है स्टेबलाइज करना एक्सचेंज रेट को और balance of payment of countries को भी स्टेबलाइज करना इसका प्राइमरी फंक्शन है। दूसरा देखिए इंटरनेशनल ट्रेड जो है ना, ये भी इसका फंक्शन में, इसके ऑब्जेक्टिव में आता है आईएमएफ में, ठीक है गाइज। और बेसिक चीज़ें अगर आप डिस्कस करना चाहें कि भैया इसका जो शेयर होल्डर में जैसे भारत जो है वो थर्टींथ लार्जेस्ट, मतलब कोटा होल्डर की अगर बात करें, पहला दूसरा नहीं है, ऐसे याद रखना, एग्जाम में ऐसे ही करते हैं वो लोग कि दूसरा है तीसरा है, वो गलत होती हैं ऐसी चीज़ें, ठीक है, ऐसे चक्कर में मत पड़ना, ठीक है। नेक्स्ट बात करें गाइस तो देखिए इक्विटी के बारे में। अब हम इक्विटी के बारे में थोड़ा बात करते हैं, ठीक है। इक्विटी क्या होता है तो देखिए गाइस बेसिकली अगर आपको इकोनॉमी समझना है ना तो बेसिक आपका बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। जैसे इक्विटी को समझने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि हमारे देश में फाइनेंशियल सेक्टर, कैपिटल मार्केट, ये क्या कुछ होता है। तो देखिए एक आदमी के पास, मान लिया आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, मेरे पास पैसा नहीं है, तो आप क्या, मैं क्या करूंगा, मैं आपसे पैसा मांगूंगा, आपके पास ज़्यादा पैसा है तो आप वो पैसा मुझे दे देंगे, ब्याज लेंगे उसके ऊपर जो भी इंटरेस्ट आप अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो ऐसे फिर कुछ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन भी होते हैं जो ये काम करते हैं। ये तो हम दोनों के बीच की बात हो गई थी, ठीक है। तो ऐसे ही फाइनेंशियल जो इंस्टीट्यूशन है, जैसे बैंक होते हैं, म्यूचुअल फंड्स होते हैं, insurance sector, pension, post office, share market. अब देखिए फाइनेंशियल जो मार्केट होती है ना गाइज, वो भी उसको भी मतलब क्लासीफाई किया गया है। जैसे एक मनी मार्केट होता है और एक होता है कैपिटल मार्केट। अब मनी मार्केट में क्या होता है, जैसे देखिए मनी मार्केट में शॉर्ट टर्म लोन जनरली दिए जाते हैं, जैसे बारह महीने के कोई लोन दिए, बारह महीने तक, एक साल तक दे दिए। तो चीफली इसमें अगर मेनली बात करें ना तो बैंक इन्वॉल्व होती हैं ऐसी ट्रांजेक्शन में, ठीक है। अगर आप चाहें ना तो कर लेंगे किसी दिन डिस्कस अच्छे से जो इकोनॉमी का बेसिक्स है। तो देखिए मनी मार्केट में बैंक्स होते हैं जनरली, और कैपिटल मार्केट में कौन होता है फिर, तो देखिए कैपिटल मार्केट में जो फंड होते हैं ना उनको इन्वेस्ट किया जाता है लॉन्गर टर्म्स के लिए, और जो सरप्लस फंड होते हैं उनको दो तरीके से इन्वेस्ट किया जाता है कैपिटल मार्केट में। एक तो होता है कि किसी को लोन दे दें, ठीक है, डेट दे दें ब्याज पे, जैसे लोन दे दिया किसी को, और दूसरा होता है खरीद लेना शेयर किसी कंपनी के। जो शेयर का खरीदना है किसी कंपनी का उसे इक्विटी कहा जाता है भैया, और जो ये शेयर का खरीदना बेचना होता है इस मार्केट को इक्विटी मार्केट कहा जाता है, ठीक है। तो बेसिक्स आप चाहते हैं तो बिल्कुल आप कमेंट या मेल कर सकते हैं, हम अच्छे से डिस्कस कर लेंगे। बॉन्ड प्राइस क्या होता है भैया, कॉस्ट ऑफ बॉन्ड, किसी बॉन्ड का क्या कॉस्ट है, वो बॉन्ड का प्राइस होता है, बॉन्ड की यील्ड क्या है, तो देखिए उस बॉन्ड पे क्या कुछ इंटरेस्ट दिया जाए वो उसका यील्ड होती है बॉन्ड की, इसके क्या इफेक्ट, डिबेंचर क्या है, तो आप बिल्कुल कमेंट करना, अच्छे से डिस्कस करेंगे, कुछ नहीं छोड़ेंगे फिर, ठीक है। नेक्स्ट बात करें गाइस तो देखिए।
स्कीम को कश्मीर के लिए लॉन्च किया गया, जल जीवन मिशन के अंडर में बिल्कुल आती है। और देखिए इससे बेनिफिट होगा अराउंड दस हज़ार लोगों को फ़ायदा मिलेगा जम्मू कश्मीर में। एग्जाम में मिलेगा तो आपको मिलेगा एक लाख लोगों को, एक करोड़ लोगों को फ़ायदा मिलेगा। तो ऐसा नहीं है, ऐसे डाटा का थोड़ा सा ध्यान रखना। अब देखिए गाइज आज भी जैसे जियोलाइट है, ठीक है, कल हमने डिस्कस किया था जियोलाइट को। अब देखिए जियोलाइट के बारे में बात करें तो सोलह मई को भी मैंने डिस्कस किया हुआ है, तो कभी ये मत सोचना कुछ आपका छूट गया। हाँ, लेकिन आपको कोई अच्छी चीज़ ध्यान आती है, क्योंकि देखिए स्टडी आप भी करते हैं, तो बिल्कुल कमेंट या मेल यहाँ पे कर सकते हैं। इसी के साथ देखिए गाइज अगर आपका कोई सजेशन है, कोई सुझाव है, नो डाउट आप मुझे कमेंट या मेल कर सकते हैं। मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a awesome day.